नमस्कार दोस्तों, मैं जितेंद्र बेनीवाल आप सभी के सामने होता हूं आज का Current Affairs लेकर। और आज हम जो स्टार्ट करने वाले हैं वो है 1 अगस्त 2020 का Current Affairs. तो हम पहला क्वेश्चन देखते हैं हमारी स्क्रीन पे क्या शो होता है। तो पहला क्वेश्चन आता है ये, अगर बात करें हाल ही में रक्षा मंत्रालय द्वारा नई रक्षा प्रणाली, नई रक्षा अधिग्रहण प्रक्रिया जारी की गई थी। प्रथम रक्षा खरीद प्रक्रिया किस वर्ष ख्यात में आई थी? मतलब प्रथम प्रक्रिया कब की गई थी? अगर प्रथम प्रक्रिया की बात करें हम तो प्रथम प्रक्रिया की गई थी प्यारे मित्रों 2002 में। और किस नाम से थी ये हथियारों को लेने की? तो बात कर ले हम डी पी पी, मतलब क्या है, defence procurement policy, defence procurement policy. इसके बात करें हम, इसके बाद जो अभी आई है हाल ही में क्या है जिसका नाम जो 1 अक्टूबर 2020 से क्या होगी, एक्टिवेट हो जाएगी। इसके बात करें अब ये किस नाम से आई है, तो ये आई है डी ए पी। किस नाम से आई है जी? D A P, defence acquisition procedure, defence acquisition procedure. बात करें रक्षा अधिग्रहण प्रक्रिया, रक्षा अधिग्रहण प्रक्रिया D A A O sorry D A P कब लागू होगी? 1 अक्टूबर 2020। अब बात करोगे सर ये है क्या, अब ये भी तो सोचने वाली बात है, ये सर है क्या? तो बात कर ले हम अगस्त 2019 में, क्या बात करें हम, अगस्त 2019 में भारत सरकार ने क्या की थी, एक कमेटी बनाई थी। और कमेटी जो चालू करने वाले थे वो कौन था, कौन थे संचालक इसके? अंपूर्ण चंद्रा। कौन थे ये? अंपूर्ण चंद्रा। अंपूर्ण चंद्रा से बात की गई कि आप हमें इसके बारे में रिपोर्ट दोगे कि जो हमें हथियार लेने हैं वो हम किस प्रकार से ले सकते हैं या किस प्रकार से हम हथियार को खरीद सकते हैं। तो अब बात कर लेते हैं, अब बात ये भी आती, क्वेश्चन ये भी निकल के सामने आ जाता है कि अब हमें हथियार खरीदने की जरूरत नहीं है, हथियारों को हम क्या ले सकते हैं, रेंट पे भी क्या ले सकते हैं, रेंट पर भी ले सकते हैं। खरीदने के बजाय हम क्या कर सकते हैं, हथियारों को रेंट पर भी ले सकते हैं। ये पॉलिसी कौन सी है, डी ए पी। इसके तहत हम क्या कर सकते हैं, हथियारों को रेंट पे भी ले सकते हैं। इसके अलावा बात करें हम, एक नाम और आता है, एक वर्ड और आता है, ये भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, जिसका नाम क्या है, ऑफसेट।
क्या है? ऑफसेट क्लोज। ऑफसेट क्लोज की अगर हम बात करें, जो ऑफसेट क्लोज है ये, इसकी अगर हम बात कर लें तो ये है क्या? ये बात सोचने वाली कि ये वर्ड है जो क्लोज कर दिया गया हमने ऑफसेट, मतलब ये है क्या जी, ये है क्या, इसके बारे में भी तो हमें नॉलेज होनी चाहिए। तो ये जो ऑफसेट वर्ड है ये है क्या, क्या है ये ऑफसेट वर्ड? तो इसकी अगर हम बात करें, अब मान लो हमें किसी राज्य किसी देश से क्या करने हैं, हथियार लेने हैं, तो हथियार लेने हैं, मान लो हमने अब लिए हैं क्या, राफेल, जो कौन सी जनरेशन के है, 4.5 जनरेशन। जो सबसे हाईएस्ट जनरेशन है वो कितनी है, 5 जनरेशन। तो हमारी बात हुई थी किससे, ये हुई है जी फ्रांस से। किससे? फ्रांस के साथ। फ्रांस के साथ हमने क्या डील की है कि हमें चाहिए राफेल, और जो जनरेशन होनी चाहिए 4 या 5 के जनरेशन के वो होने चाहिए, 4 से ऊपर या 5 जनरेशन। तो हमें कितने मिले हैं यहाँ पे राफेल, 34 राफेल लिए हैं, और कितने के, 60,000 करोड़ के। कितने के लिए हैं, 60,000 करोड़ के। अब बात कर लेते हैं हम यहाँ पे किससे लिए हमने, फ्रांस सरकार से लिए, हम और किसी से भी ले सकते थे, लेकिन किससे लिए हमने, फ्रांस सरकार से लिए हैं। अब आप बोल रहे होगे सर ये कहाँ से कहाँ मुद्दा चला गया, आप तो समय समझाने वाले थे अपसेट, लेकिन आप बता रहे हो राफेल के बारे में किससे खरीदा है। तो क्वेश्चन तो ये भी बनता है, चलो किससे खरीदा, तो फ्रांस से खरीदा, कितने रुपए में खरीदा है, 60,000 करोड़ में खरीदे, कितने खरीदे, 34 खरीदे हैं। जनरेशन कौन सी है, 4.5 जनरेशन है, हाईएस्ट कौन सी है, 5। अब बात कर लेते हैं इस पे अपसेट पे होता क्या था ये अपसेट के बारे में अगर बात करें हम, ये जो अपसेट है इसमें क्या था, इसकी अगर हम बात करें, अब हम किसी भी देश से ये खरीदेंगे तो वो क्या देगा हमें, अपसेट देगा। मतलब हथियार तो दे ही देगा वो हमें, पहली बात। दूसरी बात, वो हमें साथ में क्या देने वाला है, टेक्नोलॉजी भी तो देने वाला है। हथियार देगा और साथ में क्या देगा, टेक्नोलॉजी देगा जी। यहाँ के जो इसको किस प्रकार से हम बनाते हैं क्या है, वो टेक्नोलॉजी भी कौन देगा, जिससे हम हथियार खरीदेंगे। लेकिन बात करें हम, एक व्यक्ति है ग्रीस, अगर इसकी बात करें तो ये सदस्य किसका है, सी ए जे का। सी ए जी कौन से आर्टिकल में आता है, जिसको क्या बोल सकते हैं हम, 148 में। किस में आता है, 148 में। अब इस व्यक्ति ने रिसर्च कर दी, इसने क्या कर दी, रिसर्च की कि जो ये अपसेट वर्ड है क्या इसका वास्तव में प्रयोग हो रहा है, क्या हमें वास्तव में जानकारी इसकी मिल रही है। तो जब ये देखता है इसने इसके साथ नहीं, राफेल की नहीं, राफेल से जो पहले लिए गए हैं आज से पहले लगभग पचास साल पहले, उनकी भी क्या की इसने जांच कर दी कि बताओ। तो इसने जांच में पाया कि जो ये स्कीम मिली है हमें लगभग पिचानवे परसेंट तो क्या है, मिली ही नहीं है। पिचानवे परसेंट तो हमें इसका लाभ ही नहीं हुआ है, मात्र लाभ कितना हुआ है हमें इसका, सिर्फ पांच परसेंट का। अब सोचा यार हम ये करते हैं, कुछ एक दो रुपये पैसा भी फालतू देते हैं कि हमें बता दे ये किस प्रकार से बना है, टेक्नोलॉजी दे दें तो, लेकिन पैसा भी हमने फालतू दिया, लेकिन हमारे पास तकनीकी भी नहीं आई। तो हरियाणा उस इंडिया गवर्नमेंट ने सोचा कि जिसको बंद ही कर देते हैं, इससे अच्छा कम से कम पैसा तो बचेगा। अब आप कहोगे जी ऐसा क्यों, तो हम हथियार कैसे बनाएंगे? अब हथियार क्या बनाएंगे, हमने बोल दिया कि भाई चलो ठीक है, पैसा तुम फालतू ले और दो रुपये फालतू ले लो, लेकिन अब आपको क्या करना पड़ेगा, ये जो हथियार है ना आपको हमारे यहां के बनाने पड़ेंगे। क्या करने पड़ेंगे, ये हथियार आपको हमारे यहां आके बनाने पड़ेंगे। और ये स्कीम एक्टिवेट कब होती है, ये एक्टिवेट होगी एक अक्टूबर दो हज़ार बीस को। कब एक्टिवेट होगी, एक अक्टूबर दो हज़ार बीस को। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कौन सा है हमारा। हाल ही में आईसीएमआर ने चीन से किस नए वायरस की उपस्थिति की चेतावनी दी है? अब एक खतरा और मंडरा गया, इसकी जानकारी किसने दी है? आईसीएमआर ने। कल की क्लास में आईसीएमआर के बारे में हमने पढ़ा था, इन्होंने एक पोर्टल लॉन्च किया है कोविड नाइन्टीन। इन्होंने ही बताया था दो हज़ार इक्कीस में वैक्सीन तैयार होगा और हर भारतीय के पास पहुंचने में उसको लगभग एक साल का क्या लग जाएगा, टाइम लग जाएगा। तो आईसीएमआर ने बताया था। अब बात कर लें, इसी ने बता दिया कि अब एक और चीन से खतरा आ रहा है, एक और नया वायरस, तो उसकी बात कर ले हम, वो कौन सा है, तो वो है कैट क्यू। कौन सा है? कैट क्यू। तो ऑप्शन नंबर बी कौन सा वायरस है जी, कैट क्यू। अब इसकी बात कर लें, अब इसकी अगर हम बात करें ये कहां से मिला हमें, तो अब इसकी बात कर लेते हैं। एक सर्वे करवाया गया आठ सौ तैतीस व्यक्तियों का। कितने व्यक्तियों का? 833 व्यक्तियों का। उसमें से दो व्यक्तियों को क्या मिला, जो उनकी बॉडी में जब हमने रिसर्च की उन पे तो देखा इनकी एंटीबॉडी क्या है उस व्यक्ति में पहले ही बन चुकी है। 833 में से दो व्यक्तियों के बीच क्या है, इसकी एंटीबॉडी तैयार हो चुकी है। अब एंटीबॉडी तैयार होने का मतलब क्या है कि ये क्या हुआ था, इनकी बॉडी में क्या किया था इसने, एंटर किया था, लेकिन वो हो चुका है डिस्ट्रॉय, इसलिए क्या बनी है, एंटीबॉडी इनकी बन चुकी है। अब यहां पे बात खत्म नहीं होती, अब बात कर लेते हैं जो ये कैट क्यू है ये कहां से आया, चीन से आया ये तो ठीक है, लेकिन किस में पाई जाती है ये बीमारी, ये बीमारी किस कारण से फैली है, ये बीमारी पाई जाती है किस में, सुअर में। अब आप कहोगे जी चीन वाले इतने खतरनाक हैं, सुअर भी खाते हैं, सभी खाते हैं जी, अपने वाले भी खाते हैं सुअर तो। तो बात करें हम कहां से आ रही है ये, सुअर से। लेकिन एग्जामिनर क्वेश्चन ये पूछ सकता है, साइंस स्ट्रीम में इसको क्वेश्चन ले सकता है वो, कि कैट क्यू वायरस का जो वाहक का कार्य कौन करता है, मतलब एक जगह से दूसरी जगह इसको कौन लेके आता है, ये बात भी सोचने वाली है। तो वाहक का कार्य कौन करता है, सुअर नहीं करता, वो कौन करता है, वो करता है जी मच्छर। हम मच्छर को रोक नहीं सकते इधर उधर आने से, हो सकता है अभी वो चाइना वाले के किसी को लग के आया हो और आते ही हमारे लग जाए। तो क्या है, वाहक का कार्य तो कौन करता है, मच्छर। बीमारी किसमें फैलती है, ये सुअर के कारण। वायरस का नाम क्या है, कैट क्यू। ये है नया खतरा। इससे पहले बात कर लें हम, मार्च में आया था एक क्या, हंता, हंता भी तो आया था मार्च में ही। इसके बाद बात कर लें हम, अगस्त में भी आया था एक, जिसको हम किस नाम से जानते हैं, टिक नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं जी, टिक के नाम से हम जानते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम कौन सा है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात कर लें, हाल ही में EASG फंड्स खबरों में था। EASG का मतलब क्या है, जो ESG का मतलब है वो क्या है, इस पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। ESG का मतलब क्या है, इन्वायरमेंटल सोशल एंड गवर्नेंस। तो इसका जो तीसरे का आंसर क्या होगा करेक्ट, वो होगा ए। अब ये भी बात कर लेते हैं ये क्या है। अब आपने क्या सुना होगा, म्यूचुअल फंड के बारे में सुना होगा, म्यूचुअल फंड में क्या कर दें हम, पैसा लगा दें। इसकी बात करें तो ये है क्या, तो ये है एक शेयर मार्केटिंग। शेयर मार्केटिंग का नाम तो आपने जरूर सुना होगा, जरूर पढ़ा लिखा होगा शेयर मार्केटिंग क्या है। शेयर मार्केटिंग को देखता कौन है, तो देखता है कौन, सेबी। कौन देखता है, ये देखता है। स्थापना कब हुई, उन्नीस सौ बानवे। तो सेबी की स्थापना होती है उन्नीस सौ बानवे में, ये शेयर मार्केटिंग को देखता है। इसके बाद बात कर लेते हैं हम ये, तो यहाँ पे सेबी ये कहाँ से आ गया, मतलब ईएसजी फंड्स ये क्या है, एक प्रकार से म्यूचुअल फंड है, मतलब शेयर लगाए जाते हैं, यहाँ पे पैसे लगाए जाते हैं। अब इसकी अगर हम बात कर लें तो अब हमने विचार लगाया कि यार हमें पैसा तो लगाना है, देखो शेयर बाजार में पैसा तो लगाना ही है, लेकिन हम ऐसी कंपनियों में पैसा क्यों लगाएँ जिससे हमें क्या है, नुकसान होता है। पैसा तो हमें वहां से मिल जाता है, इनकम तो हमारी हो जाती है, लेकिन कहीं ना कहीं वो कंपनियां क्या हैं, देश को नुकसान तो पहुंचा रही है। अब मान लो हमने लगा दिया किसी भी कंपनी पे जो क्या बनाती है, बीड़ी सिगरेट बनाती है, कोई कुछ बनाता, तो हमने उन पे लगा दिया, उनके शेयर में कर दिया, तो वहां से इनकम तो आ जाएगी, लेकिन क्या है, वो देश को तो नुकसान पहुंचा रही है। इसलिए विचार किया कि अब हम पैसा उन चीजों पे लगाएंगे जो क्या होगी, इन्वायरमेंट के लिए लाभदायक होगी। उसी कंपनी पे हम पैसा लगाएंगे जो क्या करेगी, इन्वायरमेंट को सुधारेगी। तो इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हमारा कौन सा है। हाल ही में खुली सिगरेट और बीड़ी की बिक्री किस राज्य में प्रतिबंधित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जी, देख लेना, क्वेश्चन बहुत सारे निकलने वाले हैं अब यहां से। तो अब देखो, लो सिगरेट एंड बीड़ी, ठीक है, खुली सिगरेट और बीड़ी बिक्री किस राज्य पर प्रतिबंध लगा दी? अब बहुत तो वो तो स्टूडेंटों को टेंशन होगी होगी जी, बीड़ी सिगरेट पे बैन कर दिया तो हम पिएंगे कैसे? लेकिन देखो ध्यान से पढ़ो क्या लिखा हुआ है, खुली मतलब लूज सिगरेट। अब पहले आप क्या करते थे, एक सिगरेट लेते थे दस रुपए की जी, आपकी जेब में दस रुपए होते थे, आप सोचते थे कि सिगरेट लेके आएंगे और सिगरेट पिएंगे। लेकिन महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने क्या कर दिया, जो बैन लगाने वाली है कौन सी गवर्नमेंट है इस पे, महाराष्ट्र। अब महाराष्ट्र ने इस पे क्या कर दिया, बैन कर दिया कि नहीं जी अब खुली बीड़ी सिगरेट नहीं मिलेगी, जिसको लेनी है ना पूरी की पूरी डिब्बी ही लेगा वो। अब उसमें पांच आती हैं, दस आती हैं, जितनी भी आती हैं, कि अब पूरी की पूरी डिब्बी लेगा। अब यार बात ये हुई, चलो ठीक है हमने मान लिया जी पूरी डिब्बी ले लेंगे, लेकिन ये तो बता दो इसमें फायदा क्या है। अब फायदे की सुन लो, जहां आप दिन में एक सिगरेट पीते हो दस रुपए की, आपके पास सिर्फ दस रुपए होते हैं और एक सिगरेट पीते हो, हो सकता है आप कहीं ना कहीं से जुगाड़ करके लेके आओगे एक डिब्बी लेने का। डिब्बी ली, अब आपके पास सिगरेट है यार पड़ी है बहुत सारी, तो सोचा एक अब भी लिए घंटे के बाद पी लूंगा।
तो उससे क्या है पहुंचाया तो क्या जा रहा है, अगर देखा जाए तो नुकसान पहुंचाया जा रहा है हमको, तो क्या है नुकसान ही हो रहा है पैसे का भी और सेहत का भी। लेकिन यहां पे गवर्नमेंट ने सुझाव देखो क्या दिया है। अब बात कर लेते हैं, एक मिनट में आपको दिखा देता हूं इमेज। तो, तो सॉरी आज के लिए मैं इसमें इमेज ऐड करना भूल गया, जो आपको स्पेशली दिखानी थी, तो आपको वैसे ही पता होगा। तो अब बात कर लेते हैं, ये है क्या है जी, एक सिगरेट की डिब्बी है जी, और यहाँ पे एक व्यक्ति बना जाता है जिसके क्या है, कैंसर, ठीक है। अब लिखा जाता है, हमारी जो फैक्ट्रियां हैं वो लिखती हैं ये कैंसर का रोग करती है, ये फेफड़ों को रोग करती है, ये वो करती है, ये वो करती है। तो यहाँ पे एक लोगो लगाया जाता है। अब देखो गवर्नमेंट ने ये बोला कि जी देखो अब कोई डिब्बी खरीदेगा ना, ये लोगो जरूर देखेगा, ये जो डेंजर शब्द है, ये वार्निंग शब्द है ना, ये जरूर देखेगा, और इसको देखकर हो सकता है वो पिए ना। अब भाई ये लॉजिक बताओ, एक डिब्बी लेने के लिए क्या गवर्नमेंट ने बस इसको दिखाने के लिए रख रखा है कि भाई आप डिब्बी लो और इसको देखो और पियो, बस इसको देख लो आप और फिर पी लेना, कोई दिक्कत नहीं है। क्या इसके देखने के बाद सेहत पे असर नहीं पड़ेगा? अब हमारे माइंड में आओ तो ये तो कैंसर का कारण है, बंद करो इसको। क्या हम सोचते हैं नहीं जी चलो ये चलने दो, ऐसे ही चलता है और हम पीते रहते हैं। तो अब बात कर लेते हैं इसी की, हम इसी की बात कर लेते हैं। देखो इंपॉर्टेंट आंकड़े आने वाले हैं आपके सामने, बिल्कुल इंपॉर्टेंट। अब बात कर लेते हैं हम, अगर भारत की बात करें हम स्मोकिंग करने वालों की, स्मोकिंग करने वालों की अगर हम बात करें तो 10.7%, सॉरी विश्व के आंकड़े हैं ये, तो 10% क्या आंकड़े क्या हैं जो स्मोकिंग करते हैं, जो बीड़ी सिगरेट पीते हैं। इसके बाद बात कर ले हम 28.6% वो व्यक्ति हैं जो क्या करते हैं, गुटखा छेनी जो भी होता है इनको भी खाते हैं, 28% वो हो गई। अब बात कर ले हम, ये खाने पीने की वजह से जान जाती है, मतलब क्या है, मृत्यु होती है। और मृत्यु होने वाले लोगों की अगर व्यक्तियों की संख्या देखी जाए वर्ल्ड में, तो वर्ल्ड में हर साल कितने व्यक्तियों की मृत्यु हो जाती है जी? 60 लाख। 60 लाख प्रति वर्ष क्या हो गई, मृत्यु हो जाती है। कितनी? 60 लाख प्रति वर्ष। लेकिन यहीं पे बात करें, ये कौन है जिनकी तंबाकू से मृत्यु होती है, कितने व्यक्ति हैं? 60 लाख। लेकिन बात करें कोरोना, जो कोविड नाइनटीन है, जो कोरोना है, जो इस कोरोना से कितने लोग व्यक्तियों की मृत्यु होती है, आप सोचो हर साल अब तक कितने व्यक्तियों की मृत्यु हुई है। तो आंकड़े बताते हैं हमें अब तक हुई है मृत्यु जी दस लाख की। अब बताओ खतरनाक कोरोना है या तंबाकू? तंबाकू से तो हर साल क्या है साठ लाख व्यक्ति मारे जा रहे हैं, लेकिन कोरोना को भी अब सात आठ महीने हो गए आए हुए, लेकिन कोरोना के कितने व्यक्ति? सिर्फ दस लाख। अब आप बोलोगे सर आप डरा रहे हो या बता रहे हो? तो मैं ना ही आपको डरा रहा हूं, मैं वही चीज बता रहा हूं जो वास्तविक है। अब ये तो रही किसकी बात, वर्ल्ड की, विश्व की। तो ये तो है जी विश्व की बात, लेकिन बात करें हम भारत की, तो भारत में हर साल, भारत में क्या है, हर साल जी कितने व्यक्ति मरते हैं? दस लाख। भारत में कितने व्यक्ति मरते हैं? दस लाख। लेकिन बात करें इसी कोरोना की, भारत में कितने मरे हैं? छियानवे हजार तीन सौ अठारह। यानी कि तंबाकू से मरने वाले व्यक्तियों की संख्या कितनी है जी? दस गुना। अब बताओ डेंजरस कोरोना है या तंबाकू? तो इन आंकड़ों को ध्यान में रखते हुए आज क्या करो आप, इनको छोड़ दो, जो भी आप नशे करते हो इनको छोड़ दो। अब ये निर्णय लिया जी महाराष्ट्र पे। अब क्वेश्चन ध्यान में आ गया यार, करवाया हुआ है ये सब सुना होगा बुड, ये जो वुड वर्ड सुना होगा आपने, हाल ही में हमने क्वेश्चन किया था, जो महाराष्ट्र की महानायक हैं अभिनेत्रियां, वो क्या हैं, ड्रग्स लेती हुई मिली हैं। देखो इतने बुरे हालात हैं महाराष्ट्र के, कहीं पे कोई ड्रग्स ले रहा है, महाराष्ट्र गवर्नमेंट बोल रही है कि आप लोगो दिखाओ और नशा छुटाओ। हमारा देश का ये हाल है, हम लॉकडाउन ओपन नहीं करते, उससे पहले क्या करते हैं, शराब के लिए ठेके ओपन कर देते हैं कि भाई साहब शराब पियो आप, और गवर्नमेंट बोलती है कि हमें इनकम चाहिए। अब इनकम के लिए गवर्नमेंट क्या कर रही है, आपको कहीं भी, भी धकेल रही है। लॉकडाउन ओपन नहीं हुआ है, हमारी इनकॉमी इकोनॉमी गिर जा रही है, लेकिन गवर्नमेंट ने शराब के ठेके खोले हैं कि भाई इकोनॉमी बढ़ानी है, अर्थव्यवस्था उठानी है, ऊपर नीचे गिर चुकी है, जीडीपी नीचे गिर चुकी है, इसको ऊपर उठाना है। तो हमारा देश ये देख लो नशे के बल पे ऊपर उठा रहा है जीडीपी को। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आता है स्क्रीन पे वो देख लीजिए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें हाल ही में भारत की स्क्रिप्ट खबरों में थी, यह किसके द्वारा विकसित की गई है? भारतीय एक स्क्रिप्ट है, ठीक है, तो ये है क्या है, किसके द्वारा डेवलप की गई है। अब ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है तुम्हारा। तो ये जो शुरू की गई है स्क्रिप्ट, भारतीय एक स्क्रिप्ट है, इस स्क्रिप्ट का मतलब क्या है, इसमें है क्या? अब मान लो आप गए कहां पे जी, तमिल में, तमिलनाडु में गए हो और वहां पे एड्रेस देखना है, कौन सी भाषा में लिखा है, तमिल भाषा में लिखा है, कहीं मलयालम भाषा में लिखा हुआ है, कहीं पे कौन सी भाषा पे लिखा हुआ है, मतलब अपने राज्य के हिसाब से भाषा में लिखा हुआ है। अब आपको पढ़नी आती है सिर्फ हिंदी, अब ये भी तो समस्या है, अब आपको सिर्फ हिंदी पढ़नी आती है तो ये क्या पढ़ो, तो क्या की जो आईआईटी मद्रास है, क्या है जो आईआईटी ये मद्रास है ना, इसने एक स्क्रिप्ट बना दी, मतलब इसने क्या किया है, एक ऐप डेवलप की है। क्या बना दी इसने, एक एप्लीकेशन बना दी, और उस एप्लीकेशन का नाम क्या है, तो वो भी बात है भारतीय स्क्रिप्ट ऐप। क्या है, भारतीय स्क्रिप्ट ऐप। इसके बाद क्या है, हम जैसे ही देखते हैं कि तमिली भाषा में लिखा हुआ है, चेन्नई भाषा में लिखा हुआ है, किसी भी भाषा में लिखा हुआ है, कन्नड़ में लिखा, मलयालम में लिखा है, हम एकदम से उस ऐप को ओपन करेंगे और इस वर्ड को क्या करेंगे, स्कैन करेंगे। और जैसे ही स्कैन करते हैं आपके सामने ऑप्शन आ जाएंगे कि इसको कौन सी भाषा में देखना है, तो हम उसको उसी भाषा में कन्वर्ट करेंगे और देख लेंगे। अब बात आती है ये ऐप काम किस पे करती है, तो ये ऐप काम करती है ओसीआर पर। किस पे काम करती है जी, ओसीआर पर। इसका मतलब क्या है, ऑप्टिकल करैक्टर रिकॉग्निशन। अब इसके बाद बात कर लेते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी आ जाता है कि देखो की तो आईआईटी मद्रास वालों ने है, जो आईआईटी मद्रास है इसमें लॉन्च हुई है, लेकिन उस महान व्यक्ति का नाम क्या है, उस वैज्ञानिक का नाम क्या है, वो भी पूछ सकता है, श्रीनिवास चक्रवर्ती। क्या है, श्रीनिवास चक्रवर्ती, जो कहां पे है, आईआईटी मद्रास में क्या है, एक वैज्ञानिक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है। हाल ही में प्रधानमंत्री जी ने गंगा अवलोकन नामक म्यूजियम देश को समर्पित किया है, ये कहां स्थित है? ये भी जो बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, ये कहां पे स्थित है? तो बात कर लेते हैं ये कहां पे स्थित है, ये है स्थित उत्तराखंड में। कहां पे?
उत्तराखंड में। कहां पे स्थित है? ये है उत्तराखंड में स्थित। इसके बाद यहां पे अब बात कर लें जो है क्या ये, अगर देखा जाए इसको हिंदी में बोलते हैं गंगा अवलोकन, ठीक है। संधि विच्छेद करें इसका तो गंगा अवलोकन का क्या बनता है? गंगा अवलोकन। अब बात कर लेते हैं इसमें क्या है, हमने प्रोजेक्ट शुरू किया जी गंगा पे, उस पे हमें क्या करना पड़ेगा, जो उसमें सीवरेज का पानी जाता है उसकी भी क्या करनी पड़ेगी, हमें उसको प्योरीफाई करना पड़ेगा। और भी जो उसमें गंद डाला जाता है उस पर भी हमें ध्यान देना पड़ेगा। हमें जो उसके दार्शनिक है, देखने वाले सदस्य हैं, उसके भी क्या करना पड़ेगा, ध्यान करना पड़ेगा। तो पूर्णतः हम बोल सकते हैं कि हमने क्या किया है, ये गंगा का अवलोकन किया है, मतलब गंगा की सफाई पे ध्यान दिया है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आता है वो देख लेते हैं। कुछ राज्य किसी अनुच्छेद के तहत नए कृषि कानूनों को दरकिनार करने की संभावना तलाश रहे हैं। अब ये कौन से आर्टिकल में है? तो आर्टिकल की अगर हम बात करें, आर्टिकल 242, ठीक है, 254 के आर्टिकल 2 में, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। अब इसका मतलब क्या है, यहां पे क्या हो रहा है, अब आपने अनुसूची सुनी होगी, हमारे जो शेड्यूल है कितनी है, 12 अनुसूचियां, कितनी, 12 अनुसूची। और सातवीं सूची बता दीजिए क्या है सातवीं सूची में, क्या है सातवीं अनुसूची में बता दीजिए फटाफट से। सातवीं अनुसूची में क्या आता है, केंद्र कानून बनाएगा, राज्य कानून बनाएगा, या कौन बनाएगा, दोनों मिलकर बनाएंगे। और उसी में एक वर्ड है कौन सा, समवर्ती सूची। कौन सा है जी, समवर्ती सूची। अब इसके अंदर की बात करें हम, समवर्ती सूची के अंदर की अगर बात कर ले हम, तो इसमें क्या प्रावधान है, इसमें प्रावधान है कि जी इस पर राज्य भी कानून बनाएगा और केंद्र भी कानून बना सकता है, लेकिन दोनों ने एक ही कानून बना दिया इस समवर्ती सूची पे। अब बात कर लेते हैं मान्य किसका होगा, तो मान्य होगा जी केंद्र का। किसका होगा, केंद्र सरकार का क्या होगा यहाँ पे, मान्य होगा। अब ऐसा कोई कानून है जिसको क्या कर रही है, ये तो कानून पास कर रही है उसी पे, और उसी बिल पे क्या कर रही है, केंद्र सरकार पास कर रही है। मतलब व्यक्ति एक है, ए है, इस पे क्या है, दो व्यक्ति बिल पास कर रहे हैं, तो मान्य किसका होगा, केंद्र सरकार का। तो अब बात यह आ गई दरकिनार करने की संभावना तलाश रहे, इसमें क्या है। अब राज्य सरकार ने सोचा कि भाई ये बिल तो हम पास नहीं होने देंगे, तो इनके पास ऑप्शन क्या है इसको पास न होने का? ये क्या करेंगे, अपना बिल बनाएंगे। क्या लेंगे? ये अपना बिल लेंगे और इस बिल को कहां पे भेज देंगे? इसको भेज देंगे जी राष्ट्रपति के पास। अगर राष्ट्रपति इसको अप्रूवल दे देगा तो ये बिल क्या हो जाएगा, राज्य में एक्टिवेट हो जाएगा। तो अब जो बिलों पे बहस चली हुई है उसी के लिए क्या है, कांग्रेस सरकार जहां जहां पे है उसने कोशिश की है कि ये कार्य हम कर लें। तो अब आप कहोगे सर जी राष्ट्रपति तो इस पर सिग्नेचर करेगा नहीं, क्यों? बहुमत वालों के पास बैठा हुआ है, इन्हीं का व्यक्ति, ये तो बीजेपी वालों का केंद्र सरकार के अधीन है, ये तो साइन करेगा नहीं, तो ये ऐसा कर क्यों रही है? अब बात ये आती है, अब इसमें राज्य सरकार कहने को बोल देगी कि भाई हमने तो तुम्हारी सहायता करने की देखो कोशिश की है पूरी, हमने तो अपनी तरफ से पूरे एफर्ट लगाए हैं, अब हम क्या करें जब देश, जब हमारा साथ राष्ट्रपति नहीं देता, जब हमारे यहाँ क्या है सेंट्रल गवर्नमेंट हमारा साथ नहीं देती, तो हम अकेले कर क्या सकते हैं, हमारे पास तो बहुमत नहीं है। अगर हमारा लोकसभा में बहुमत होता तो हम पास नहीं होने देते। तो ये क्या है, सिर्फ एक कहने का इनको मौका मिल जाएगा कि जी ये चीज हम कर लेते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आता है, हाल ही में मौद्रिक नीति समिति समाचार में थी, यह एक है, कौन सी है? अब इसकी बात कर लेते हैं। तो ये क्या है, सांविधिक निकाय। कौन सी है? सांविधिक निकाय। तो ऑप्शन नंबर बी क्या है इसका करेक्ट आंसर। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कौन सा है। विश्व हृदय दिवस हर साल मनाया जाता है। विश्व हृदय दिवस हर साल मनाया जाता है, ये कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है उनतीस सितंबर को। कब मनाया जाता है जी? उनतीस सितंबर को। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में राहुल तेवतिया खबरों में थे, वह किस खेल से जुड़े हुए हैं? तो ये जो महान व्यक्ति हैं राहुल जी, ये किस खेल से जुड़े हुए हैं? ये जुड़े हुए हैं क्रिकेट से। और क्रिकेट में अगर बात करें, इन्होंने पहली बार एंट्री कब की थी? दो हज़ार चौदह में। तो आज का जो Current Affairs था वो हमारा यहीं पे इसको फिनिश करते हैं। तो उम्मीद है आपको अच्छा लगेगा। अच्छा लगे तो इसको लाइक करें, शेयर करें। अगर कोई डाउट है, कोई कमी लगती है, कुछ चेंजेज है, कोई सुझाव देना चाहते हो तो आप सुझाव अपने कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि इसमें सर ये ये चेंजेस हमें चाहिए। तो आज की क्लास को हम यहीं पे ड्रॉप करते हैं। उम्मीद है आपका दिन बहुत अच्छा जाएगा।